सभी को नमस्कार। आज का हमारा पाठ पतंग कविता और इसके आज हम बहुविकल्पीय प्रश्न कर रहे हैं, एमसीक्यू प्रश्न कर रहे हैं। पतंग कविता के रचनाकार का नाम क्या है? तो रचनाकार का नाम है आलोक धन्वा। आप इन प्रश्नों को नोट डाउन भी कर सकते हैं ताकि आपको ये लर्न हो जाए। इस तरह के प्रश्न बार-बार आते हैं। आज के पाठ में केवल महत्वपूर्ण प्रश्न ही हम देख रहे हैं। हमारा नेक्स्ट प्रश्न आ जाएगा, प्रस्तुत कविता में पुलों शब्द का क्या अर्थ है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, फूल, पत्ती, बौछारें या अंधेरा। चारों ऑप्शन में से एक चुनना है, तो यहाँ पर सही जवाब है बौछारें। सभी प्रश्नों के जवाब लिख करके भी याद कर सकते हो। जो जो प्रश्न आपको सही आते हैं आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और जिनके सारे जवाब सही हैं वो भी ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना। तो हमारा नेक्स्ट प्रश्न क्या है, कौन सी ऋतु पुलों को पार करती हुई आई है? यदि आपने कविता को अच्छे से पढ़ा होगा तो आपको पता है कि शरद ऋतु जो है पुलों को पार करते हुए आई थी। चारों ऑप्शन आप देख सकते हो स्क्रीन पर। हमारा प्रश्न आ रहा है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, कविता में खरगोश की आंखों जैसा किसे कहा गया है? तो किसे कहा था? लाल सवेरा जो होता है, सुबह सुबह सूर्य उगता है, उसे क्या कहा था? खरगोश की आंखों जैसा कवि ने कहा था। चारों ऑप्शन दिए हुए हैं कि पतले कागज को, बौछार को, पतंग को या लाल सवेरे को। तो सही जवाब हमारा क्या है? लाल सवेरे को कवि ने खरगोश की आंखों जैसा बताया। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि शरद ऋतु आते ही नन्हे बच्चे अपने हाथों में क्या लेकर के दौड़ पड़ते हैं? चार ऑप्शन हमें दिए गए हैं, खिलौने, मिठाई, पतंगे, किताब। चारों ऑप्शन में से सही जवाब है पतंगे। हमारा प्रश्न आ रहा है कि प्रस्तुत कविता में कौन साइकिल चलाते हुए आता है? पहला ऑप्शन है शरद, दूसरा ऑप्शन है बसंत, तीसरा ऑप्शन है ग्रीष्म, चौथा ऑप्शन है पावस। तो ऋतु जो थी वो शरद ऋतु थी और शरद ऋतु के ही आने पर यहाँ पर साइकिल चलाने का वर्णन हुआ है। तो सही जवाब है शरद ऋतु। उसके बाद हमारा प्रश्न आ जाएगा, आप लिखकर भी याद कर सकते हो। हमारा प्रश्न है, कपास शब्द किसका प्रतीक है? तो ऑप्शन है कोमलता का, ऑप्शन दूसरा है प्रकाश का, तीसरा ऑप्शन है अंधकार का, चौथा ऑप्शन है शांति का। जिनको सही जवाब आते हैं वो कमेंट सेक्शन में साथ साथ बताते जाइए। तो यहाँ पर हमारा सही जवाब है कोमलता का।
आप लिख भी सकते हो इन प्रश्नों को। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आ जाएगा, कवि ने सवेरे के लिए किस विशेषण का प्रयोग किया? विशेषण यानी विशेषता बताने वाला शब्द। तो चार ऑप्शन है, लाल, नीला, हरा और पीला। पहला ऑप्शन है लाल, दूसरा ऑप्शन है नीला, तीसरा ऑप्शन है हरा, चौथा ऑप्शन है पीला। तो हमारा सही जवाब है लाल। सुबह सवेरे को कैसा बताया था? रेड कलर का, क्योंकि सूर्य की किरणें अभी वहाँ पर उगी हुई हैं और कलर आ रहा है लाल। प्रश्न है, कवि आलोक धन्वा जी का जन्म कब हुआ था? सन 1948 में, सन 1905 में, सन 1906 में या सन 1907 ईस्वी में? इनमें से एक ऑप्शन में चूज करना है। तो सही जवाब है सन 1948 में। ये थे हमारे आज के बहुविकल्पी प्रश्न। इसी तरह के और प्रश्नों के लिए आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर के सारे क्वेश्चंस देख सकते हो।